आप कमेंट्स में अपना-पना एडर्स भेज दीजिएगा तो जो भी समोसा एक्स्ट्रा बनेगा वो मैं आपको भेज दूगा अपना रही हो यह पूरी अ ख़ोद के लिए हाँ बना वाहे है और भर पर सब्समोसा बना कीघाले के खाना तो जोग से पार्ट असलाम उलेकुम प्याले दोस्तों कैसे आप सब लोग उमीद करता हूं सभी लोग एक तम बढ़िया होंगे और खेर आफियत से होंगे तो वेलकम बैक तो यूर ओन यूटुब चैनल उमर फारुग व्लॉक्स एक नया वीडियो है आज एक पकवान का वीड बरफ गिरती मजे करते यार अब सूखा सूखा सा अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं आपको आज दिखाता हूं घर पे आसान तरीके से समोसा कैसे बनाया जाता है और बच्चों से मेरी यही रिक्वेस्ट है जो बच्चे हमारे वीडियो देख रहे हैं घर वालोगों बना लेना तो लेट्स गो अभी मैं आपको दिखाता हूं समोसे कैसे बनते हैं ठीक है तो समोसा बनाने के लिए आटा सबसे जरूरी है तो यह हमने मैदा लिया है और एजवैन लिया है और इसमें घी डाला है और नमक डाला है थोड़ा सा तो थोड़ा सा पानी डाल रहे ह तो जैसे हम रोटी बनाते हैं वैसे इस आटे को हम गून लेंगे पहले सकत ठीक है सकत गून नहीं इसको तो यह देखो सकत हो रहा है यह आटा पानी का ऐसा है पानी आपको पूरा नी डालना एक साथ थोड़ा-थोड़ा करके डालना है अचली आप सब लोग बोल रहे होंगे कि आपके पकवान की ही वीडियो से बनाते हो तो हम घर पे इससे पहले मतलब यूट्यूब पे चैनल खोलने से पहले भी हम लोग घर पे ऐसे ही बनाते थे एक दिन या दो दिन के बाद या डेली-डेली भी कुछ ना कुछ बनाते रहत समुसे हमने जएदा थाफर नहीं बनाए हैं हना मॉमी ₹ Italian समोसी की जो filling होती है वो तियार करेंगे आठा हमने कून के साइड में रख दिया Filling मेन होती है आपको पता हिए तो अभी सबसे पहले हम समोसी की filling तयार करेंगे इसमें छोड़ ताइम लेगा उसके बाद हम बागी की प्रक्रिया करेंगे ओके ओके गॉडड़न अप्डिट फर मममा बोल रही है कि हम समोसा भी बनाएंगे उसके साथ चने भी बनाएंगे मतलब आपने देखा होगा समोसा छोले चने या जो भी होता है वो तो वही बनाएंगे हम तो समोसे में तो फिलिंग आपको पता है या आलू मटर की रहती है बट उसके साथ हम हम चने भी बना रहे हैं चने या छोले चोले बोलते है या चने बोलते हैं तो समोसा छोला हम लोग बना रहे हैं तो अभी हम लोग वो जो छोले होते हैं वही प्रेपेर कर रहे है ठीका ये तेल में जीरा डाला हमने ये डाला लसन ये आपे प्याज और ह तो यह भिन्न किसम के मसाले जो कि सब इसी में जाएंगे बिसमिल्लाइ ओके यह बन गया तिखा तिखा सा मसाला अभी इनमें छोले डालेंगे यह चोले हमने उबाल के रखे थे तो अभी यह जा रहे हैं इंता लाल हो गया कलरे देखो है जो चोला समोसा इसि एक एड़िग रैडी है यह geçो सäमोसे में जाएंगे में इंके साथ समस्ति करूंगा ज़ो आलू समोसे में जाता है उसको मैश कर रहे हैं हों मपासी मैश करने का यंत्र भी है देखिए इस वाली कडाई वे मे छोले पके रहे हैं इस वाली कड़ाए में अब जो समोसी की फिलिंग है वो बनेगी ये तेल है ये क्या डाल रहे हो जीरा डालो कितना सैटिस्पाइंग लग रहा है वहाई चीटे आ गए और फिर से मसाले डालो तो ये बन रहा है जी समोसी की फिलिंग ओके ये आ गई मिर्चे अरे इतनी जागा अभी आ गए मटर समोसी में मटर भी होता है तो ये वही मटर बास चलिए ये समोसी में जो फिलिंग डलती है वो बन रही है उस साइट से छोले बन रहे है जिसके ताम समोसा खाएंगे तो लेट्स गो काफी टाइम से हम लोग प्लाइन बना रहे हैं हाइक पे जाने का पहाड पे जाने का लेकिन बन नहीं पा रहा है बाट यस इस वीडियो के बाद शायद जो व्लॉग आएगा वो आपको पहाड वाला व्लॉग बिलेगा इंशालला मैं पुरी-पुरी यह हमारे समोसी की फिलिंग बे रेडि हो गई है तो आपी जो पता है वो रोटी बनानी है फिर कट लगाने है फिर समोसा बनाना शेप जो समोसी की शेप देनी है तो वो प्रक्रिया है अभी होगी तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होगी बाइत वी एक नहीं दिन हम से किसी को मार भी बड़ती है वहें जोक सपाथ यह आटा है यह अब ही क्या करती है सामने काही खुब सूरड मंजर है आप लोग Kil though Last स्भस्यात दिखा मामी वेना न वे सामने वेना रही है ये देखिए, ये है आलू की फिलिंग, ये है रोटी, पहले रोटी बनती है, उसके बाद कट लगता है, अभी दिखाऊंगा मैं आपको, और ये बन चुके हैं समोसे, देखिए, ये देखो, ममी ने कैसी शेप दिये समोसो को, अच्छे हैं, अच्छे लग रहे हैं, अभी द इसे फोल्ड किया, ये देखो, ऐसे कोन सफ बनाना है, उसके बाद फिलिंग लेनी है, डालनी है, थोड़ी सी, समोसे के अंदर जो आलू होते हो, किस-किस को पसंद है, वो भी कॉमेंट्स में बताना, मुझे ज्यादा नहीं पसंद, मुझे समोसे का, वो क्रिस्पी-क्रिस दूल चाह, ये देखिये, यह है समोसा, बिसमिल्ला, ममी समोसे बना रही है, और मुझे 아पे बैटके, देखने में, बहुती ज्वादा मजा आ रहा है, मैं हब इसलि lance कर रहा, क्योंकि मेरी जरुरत नहीं है, ममी खुद ही पेल रही है, खुद ही काट रही है, खुद ही आ तेल गरम करना शुरू कर दिया है जिसमें हम समोसे फ्राइ करेंगे एक दम गोल्डन कवल के समोसे फ्राइ होंगे बाइद वे जो मीठी चटनी है वो हमने घर पर ही बनाई थी कल तो कल हमने वो पनीर के पकोड़े बनाई थी तो वह अभी थोड़ी सी बच्ची होगी तो उस को भीज दूँगा यह इतने समोसे बन चुके हैं गिनते एक दो तीन चर पाउच छेस साथ और नौ दैस गियारा बारा तेरह समुसे बन चुकी है यह वो चॉदवां और इखिए वह लिए पकाफी सारे समोसे बनने वाले इतनी फिलिंग अभी बच्ची है और चौदा और तो इसके दो बनेंगे मतलब 16 16 समुसे बने अभी फिलहाल के लिए तो सौला बनेंगे यह है वो चट्नी जो काश्मा ने कल बनाई है तहां से हमने ले ले लिए कड़ाई कड़ाई में लिया तेल तेल में डालेंगे समुसा समुसा करेंगे फ्राइए उसके बाद जाएगा समुसा करेंगे पहला समुसा आप लाच़ा डालेंगे हूँ तो समुसे भी फ्राइए होना शुरू हो गया है मूमना पाल आ लेकिन यह चट्नीना मेरे दोगा दूल कुछ अच्छी नहीं लग रही है बद्राइए मीठी है लेकिन अपानी कहसे इसलिए क्षी नहीं है नही तो यह अभी समोसे ऊखार हो रहे हैं इंधन करिस्प हो गोल्डन ब्राउण है तब भी निकालें के हम इनको रना ममी कि कैसे बाट रहे ऐद आएए आए आए ओए ऐए घर पर समोसे बना के खाना नेक्स लेवल वाई वाई बाई और यह भी दिखाओ यह क्या बना रही हो यह पूरी खुद के लिए हां बनावा कि मैं समोसे नहीं खाते हैं मेरे लिए भी बनाना एक दो हैं चलिये जी यह आ गया समोसा क्रिस्प है खाकर पता चलेगा पहली शिफ्ट में चार समोसे गये थे वह रेडी हैं यह हमारे छोले और रूको मैं आपको दिखाता हूँ यह है हमारे छोले जो अवी हम समोसे के साथ खाने वाले है ऐसे तो कफी अच्छे दिख रहे है लेट सी पापा क्या बोलते हैं कैसे बने हैं यह इतने अभी बनने वाकी हैं इतने अभी कडाई में हैं इतने बन चुके हैं यह पापा भी आ चुके हैं पापा ने आज नया जैकेट लगाया असलाव लेकुम कैसे हैं आप बड़ी आप मैं ठीक हूं मैं दुकान पे जब होता हूं ना मैं सोच रहा होता हूं जब घर जाओंग तो वहां कोई खास डिश बनी होगी मेरे लिए तो बड़ी चाह होती है घर आने की कब मैं गर पोंचिए हो और कब मेरे सामने कोई अच्छी सी डिशाज हो आप यह आप जाओ जाए मैं यह जागेट जाकेट जाए अपने जागेट जाए बहर से अब ही हम गे थे ना मंघाब ट्रिप पे लिए जाकेट भी लेक आप अपने मेरी आदत है तो ब्रेक दूरूलस श्मिल्लाइब तो खाय लेंगे लिगन ऐसे टेस्करने का आलगी मज कि अवहां.. पुझकर असाद के उछ है में का देशा कके साक जाद के निए इसाद की और खूरordeिव है कि अबनागार ग्यवरा इस सौफट सफ्टल जी कि cooperative अब अचहते है अबनागा कि मिस और एक log और कि तेस्ट ईह और है गपर परोट डेल ज़िसे तीस्ट है तो अच्छे से एंप प्लेट मिले के खाएंगे अच्छा नहीं लगता है मैं अभी दुकान से आया हूं और मैंने भी नमाज पड़ी है इशाक की नमाज तो अब हम धिनर के लिए रेडी है हम भी रेडी है खाने के लिए तो देखते हैं आज जो दिन बर इन मेहनत की है तो इसका टेस्ट केस है माशालला क्या समोसे है क्रिस्पी क्रिस्पी मैं देखो कैसे समोसे कहता हूं ये डाले में इसमें चौ़ए पंजाब में भी ऐसे चौ़ए डालते है होटल ौाले इतार हम भी होटलुआ समोसे अपने गर बना के खाँए लएगे थोड़ा सा हम दही लेंगे माशा-ALLला माशा-ALLला चटनी ॹेयरी बटिया रानी ने बनाए कषपाजी यह थोड़ा सा प्यास जालेंगे गार्ष करेंगे प्यास से माशाला ये मुझे खाने दे अब रहा नहीं जाता हूं बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह माशालला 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 बोहत जबात समों से बनें में जो हम पंजाब ट्रिप पे गए थे हमने दो बार मेरे बेटे और मेने दो बार वहां होटल में समोसे खाए है पंजाग भी जो है वो चुँंकि प्रफेशनल है समोसे बनाने में लेकिन हमादी नादिया जी भी कुछ कम नहीं है इसने भी बहुत ही जबर्दस समोसे बनाए बिल्कुल लाजवाब समोसे है मम्मी भी लाइक बहुत ही टेस्टी एकदम soft soft crispy crispy जो है समोसे है समोसे की उपर वाली परद है और तो फिलिंग है वह भी बहुत ही लाजवाब है टेस्टी है अब इसदा बाते नहीं करते क्योंकि मेरे मूं में पानी आ रहा है खाता हूं समोसे आप से मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक